ये जो गैप आपको दिख रहा है इस तरह से, यहाँ पे इस तरह से ओपन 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 हो गया ना, तो यहाँ पे आपको फिर से backfilling करना है। तो ये आपका Plinth Level का backfilling है। Hello civil engineers, welcome back to the lecture. So एक बार ये सारी चीज आपको हो गए, देखो अभी इतना समझो, हमने backfilling किया था कहाँ पे, ग्राउंड लेवल तक हमने backfilling किया था, फिर हमने प्लिंथ बीम का पीसीसी डाला, ठीक है, फिर हमने इसका शटरिंग मारा था। देखो अभी तक इन लोगों ने शटरिंग खोला नहीं है, नो प्रॉब्लम। ये बाहर की तरफ ना सारे शटरिंग आपने डाला था। शटरिंग डालने के बाद हमने क्या किया, कॉन्क्रीटिंग का भी किया था। तो आपका पूरा प्रैक्टिकली ऑन the site इस तरह से दिखेगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो गैप आपको दिख रहा है इस तरह से, यहाँ पे इस तरह से ओपन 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 हो गया ना, तो यहाँ पे आपको फिर से backfilling करना है। तो ये आपका Plinth Level का backfilling है। फर्स्ट आपने backfilling किया था, पूरा नेचुरल ग्राउंड लेवल था। अब नेचुरल ग्राउंड लेवल से आपने कितना है आपका डेप्थ कितना था आपका प्लिंथ बीम का, 350, तो आप 350 ऊपर तक चले गए। ये आपका 350 का लेवल है। कहाँ से, आपके नेचुरल ग्राउंड लेवल से, या अगर ये मेरा नेचुरल ग्राउंड लेवल है तो यहाँ से मेरा 350 का लेवल है, ठीक है। हर जगह पे मैक्सिमम अपने जो स्ट्रक्चर है सारे में 350 का ही हमने किया है, तो ये सारे 350 का है, ठीक है, ठीक है। अब जैसे वो 350 ऊपर चला गया, फिर यहाँ पे क्या हो गया, इस तरह से एक होल बन जाएगा, मतलब वो गैप है वहां पे, उसको फिलिंग करना है। So that is called as backfilling. उसका क्वांटिटी हमें फाइंड करना है। अब तो बहुत सिंपल है, कैसे फाइंड करोगे, कुछ नहीं, आपको बस इसका लेंथ चाहिए, राइट, इसका लेंथ दे दो सर मेरे को, और सर मेरे इसको ब्रेड्थ भी दे देना। डेप्थ तो हमें वैसे भी पता है, प्लिंथ बीम का 350 है, तो डेप्थ से अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ, क्या मेरे को इसमें जितना सॉइल चला जाएगा backfilling में, कॉन्क्रीट उसका मैं क्वांटिटी निकाल सकता हूँ। वेरी सिंपल, बस यही चीज हमें करना है। अब आपको क्या करना है, या अभी आपको क्या करना है, ओके ठीक है, ओके फाइन। देखो अभी हम क्या करेंगे ना, हाँ मैंने आपको एक और ड्राइंग दिया था, एक मिनट में एक और ड्राइंग ओपन करूंगा। देखो फाइन, चलो यहीं पे बना देंगे, फिर भी एक और ड्राइंग में ओपन करूंगा। ये आपका पूरा प्लिंथ बीम का लेआउट है, ठीक है, दिस इज ग्राउंड फ्लोर और प्लिंथ बीम लेवल लेआउट। अभी देखो इस तरह से हमें पूरा निकालना पड़ेगा। कैसे निकालना पड़ेगा, इसका क्वांटिटी निकालना पड़ेगा, मतलब इसका लेंथ निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये लेंथ निकालेंगे यहाँ से, इस कॉलम के आउटर से इस कॉलम के आउटर तक, ठीक है, और इसका हम ब्रेड्थ भी निकालेंगे, ओके ऐसे निकालेंगे। तो दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे और इससे हम डेप्थ को मल्टीप्लाई करेंगे 350 का, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्वांटिटी मिल जाएगा। इन द सेम वे आप इसका भी निकालो, इसका भी लेंथ निकालो, आई मीन ब्रेड्थ निकालो, इसका लेंथ निकालो, ठीक है, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे 350 से, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको backfilling का क्वांटिटी मिल जाएगा। अब ना आप इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, एक्चुअली आपको इसको डिफ्रेंशिएट मतलब, अब देखो आप नाम कैसे दोगे, किसी का नाम तो है नहीं, हम अभी इसको नेमिंग से स्टार्ट करेंगे। नेमिंग क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको मान के चलूंगा कि ये S1 है, मतलब ओके लेट अस कंसिडर कि S1, आप कोई भी नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पे स्लैब 1 ऐसा नाम दे रहा हूँ, S1, ठीक है। इसको दूसरे कलर से करेंगे, हाँ, ये मेरा एस वन हो जाएगा, ताकि मेरे को जब मैं कैलकुलेशन करूंगा it will be easy for me to identify S one, ठीक है। ओके एक मिनट, हाँ, फिर इसके बाद ये आ जाएगा आपका एस टू, ठीक है यार, ये हो जाएगा आपका एस टू, फिर, फिर इसके बाद सर ये हो जाएगा हमारा एस थ्री, ठीक है, फिर ये हो जाएगा एस फोर। समझ में आ रहा है? तो आप इस तरह से नेमिंग दे दो सारे का, जैसे S one, S two, S three, S, आप बता सकते हो कि एस वन यहाँ पे, तो इसको हम एस, एस टू दे सकते हैं, हाँ आप दे सकते हो, पर प्रॉब्लम क्या है, एक पैटर्न को फॉलो करो so that it is easy. तुम ऊपर से स्टार्ट करो, लेफ्ट से राइट की तरफ चले जाओ। जैसे मैंने ऊपर से फर्स्ट ये वाला है एस वन दिया, तो लेफ्ट से राइट की तरफ जाओ तो एस टू हो जाएगा, एस थ्री, एस फोर, फिर इसको एस फाइव देंगे, इसको चाहे तो एस सिक्स कर दो, एस सेवन, एस एट। तो इस तरह से सारे स्लैब का आप एक एक नाम दे देना, ठीक है। मैं आपको आपके सामने एक और ड्राइंग ओपन करूंगा, अ, वहां पे ऑलरेडी मैंने लिखा है वो सारी चीज। Okay, let me check, okay इसमें भी नहीं है, ठीक है, एक मिनट का टाइम देना, या कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है। तो इसका नाम एस वन लिखा है, तो मैं इसको एस वन से ही स्टार्ट करूंगा, ठीक है। ये वाला सिंबल आप हटा देना, ठीक है, इट्स नॉट रिक्वायर्ड, ओके। वहां पे कोई एक्चुअली स्लैब है, पर वहां पे कोई स्लैब हमने कंसिडर नहीं किया है, क्योंकि प्लिंथ बीम में यूजुअली आप backfilling करोगे, वहीं पे टाइल्स लगाओगे। थोड़े जगह पे जब कमर्शियल बिल्डिंग लगाओगे या जब आपको बेसमेंट सब बनाना होता है, एंड इन दैट केस अगर आपको वहाँ पे, अ, क्या, अ, पार्किंग के लिए करना है, इन दैट केस आप वहां पे एक, अ, स्लैब बनाओगे। अपने केस में मैंने स्लैब को कंसिडर नहीं किया, हम backfilling करेंगे और वही मेरा ग्राउंड लेवल बन जाएगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अभी एस वन लिया मैंने, तो ड्राइंग में मैंने एक्सेल शीट ऑलरेडी बना के रखा है, तो शायद मैंने, अ, एस वन यहाँ से लिया होगा फाइव पॉइंट फाइव, एक बार चेक करेंगे, ठीक है। ओके एस वन ये आपका फाइव पॉइंट फाइव होगा या, ठीक है। चलो, तो इसको एस वन नहीं करेंगे, छोड़ दो इसको, एस, इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, ओके। इसको मैं एस वन कंसिडर कर रहा हूँ, तो इसका मेरे को फाइंड करना है साइज, ठीक है। तो आप डायमेंशंस में आ जाओ, तो आप डायमेंशंस में पूरा एक बार डायमेंशंस नाप लो, थोड़ा काम जाएगा आपका इधर, तो आप यहाँ से नाप लो, सो इट इज फाइव पॉइंट फाइव, या देखो 5.5 और ये आपका हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, ये हो जाएगा चार मीटर। तो चार मीटर लेंथ है, आई मीन ब्रेड चार मीटर है, लेंथ आपका 5.5 है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 0.35 से। तो आप इस तरह से एक्सेल शीट्स बनाओ फिर से, ठीक है। आई होप आप यहाँ तक तो बना सकते हो। फिर कुछ नहीं करना है, आप एक नया एक्सेल शीट बनाओ, जैसे यहाँ पे बनाया था हमने, या तो शायद हमने कहीं एक एक्सेल शीट बना के रखा था, आप उसी को यूज करो और उसको इस तरह से लिखना है backfilling above ground level to the plinth beam top. याद रखना backfilling above ground level to the plinth beam के टॉप तक हमें अभी backfilling करना है, ठीक है। चलो तो आप इस तरह से S one, S two, S three अलग अलग लिखो, उसका नेमिंग देना, ठीक है। आप कुछ भी नेमिंग दे सकते हो, मैंने एस वन एस टू दिया है। और यूनिट आपका क्यूबिक मीटर में रहेगा और नंबर ऑफ मेंबर्स सब वन ही रहेगा। फर्स्ट 5.5, तो 5.5 कहाँ से मिला, दिस इज 5.5, तो ये मेरा 5.5 और इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, तो आप यहाँ पे देख लेना, तो मेरे चार मल्टीप्लाई, और डेप्थ आपका 350 ही रहेगा क्योंकि बीम का जो डेप्थ है 350 है, तो उतना ही तो आपका backfilling का मिट्टी जाएगा। एंड फिर टोटल क्वांटिटी के लिए क्या करेंगे, 5.5 point five into four into zero point three five, इससे आपका आंसर आ जाएगा 7.70 क्यूबिक मीटर। और टोटल क्वांटिटी के लिए 7.70 into one, number of member one ही है, ठीक है, समझ में आ रहा है। इन द सेम वे आपको ना अब दूसरे में जाएँगे, तो इसको मैं नाम दूँगा एस टू का, तो इसको हटा देना, अगर जो नहीं है उसको हटा दो, इसको नाम दे दो एस टू, ठीक है, ये नाम हो गया एस टू, और इसको हटा देना यहाँ से, नॉट रिक्वायर्ड, ओके फाइन। अब एस टू का डायमेंशंस नाप लो, फिर फर्स्ट इसको नापो यहाँ से यहाँ तक, तो ये आपका 4900 और यहाँ से यहाँ तक 1800, ओके 4900 एंड 1800। तो यहाँ पे देखो 4.9, ओके इसको तीन तीन डिजिट में रखो, मैंने यहाँ पे दो दो में रखा है, always try to keep it in three digits, ठीक है। तो या इसको एक और डिजिट इंक्रीज कर देना, ठीक है, और इसको भी एक और डिजिट इंक्रीज कर दो, फाइन। सो आगे यहाँ पे 4.900 इंटू 1.8, डेप्थ आपको 0.35 रहेगा, बस इसको ड्रैग ही करना है आपको, हर जगह पे सेम ही है 0.35, और एक क्वांटिटी को भी आपको ड्रैग करना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो इस तरह से ना आप पूरा करो, एस टू हो गया, आप ना इसको एस थ्री नाम दे दो, फिर इसको डिलीट करो ऐसा, तो मैं आपको जो बना हुआ है वही मैं आप मैंने डाला है, अगर नहीं है तो आप इस तरह से बना लो खुद का, ठीक है, क्योंकि सारे चीज आपको स्पून फीडिंग नहीं करेंगे, आप कुछ काम खुद भी कर लो, ठीक है। तो ये सब बना लेना आप, सो दैट एक बार अगर आप सीख लोगे ना, so then you don't have to take anyone's help. ये चार मीटर है, थ्री पॉइंट नाइन नाइन आ रहा है, कोई बात नहीं, और ये वाला हो जाएगा आपका फोर नाइन टू फाइव, ठीक है, देखेंगे फोर नाइन टू फाइव, हाँ फोर नाइन टू फाइव नहीं है वो, एक मिनट, हम्म, तो 4900, ठीक है, ये आपका 4900 और 3909, एक्चुअली 4000 है, शायद ऑटोकेड में कुछ वन एम एम का मिस्टेक हुआ होगा, नो प्रॉब्लम, आप इसको सेम एज इट इज ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। 4900 इंटू 3.99 है, तो मैंने एक्सेल शीट में देखो एस थ्री के लिए, ये मेरा एस थ्री है, क्या लिखा है मैंने 4.99 इंटू 3.9 और डेप्थ 0.35 रहेगा तो क्वांटिटी मिल जाएगा आपको, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इस तरह से ना आप हर एक चीज आपको करना पड़ेगा। एस थ्री हो गया ना, फिर आप यहाँ पे आ जाओ, तो इसको बस आपको क्या करना है ना, आप एक का करो, एक में आप एस वन लिखो, फिर इसी को ना ऐसा कॉपी करो, सिलेक्ट करो, कंट्रोल सी करो, ठीक है, कंट्रोल सी, और यहाँ पे लाके कंट्रोल वी कर देना, पेस्ट कर देना, और बस यहाँ पे आप एस फोर कर दो इस बार इसको, ये आपका एस फोर बन जाएगा, ठीक है। और एक बार डिलीट करो, डबल क्लिक करो तो ओपन हो जाएगा, और वहां पे एडिट करो S one, S two, S three और एस फोर। एस फोर का क्या साइज है वो यहाँ से नाप लो, यहाँ से यहाँ पे, ठीक है, आउटर टू आउटर, क्योंकि बीम तो ऑलरेडी कास्टिंग हो चुका है, तो उसके अंदर ही तो आपका backfilling soil आएगा 1750, मतलब 1800 बाई 1750। तो एस फोर कहाँ पे गया, ओके, ये 3 मीटर लिया है, 3 मीटर क्यों लिया है, 3 मीटर तो नहीं होगा, एस फोर है, ठीक है, तो एस फोर शायद इसको एस फोर लिया होगा, क्योंकि ना जब मैंने किया था, जब मैंने इंग्लिश का रिकॉर्डिंग किया था तब मैंने इसको बनाया था, नो प्रॉब्लम। देखो आपको प्रोसीजर पता है, करना तो यही है, आंसर तो उतना ही आएगा, आप चाहे एस वन किसी को ले लो या एस टू कहीं पे भी ले लो, आंसर तो आपको उतना ही आएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये हम इसको ना एस फोर ही कंसिडर करेंगे, या, या ये मैंने लास्ट में कंसिडर किया था, इसको मिस किया था शायद, ये लास्ट में चला जाएगा। एस फोर जो मैंने लिखा है ना वो एक्चुअली एस, या एग्जैक्टली देखो एस नाइनटीन दिख रहा है ना, S nineteen one point eight into one point seven five, तो यहाँ पे देखो one point eight into one point, जब मैंने इंग्लिश का रिकॉर्डिंग किया था मैंने इसको एस फोर नहीं, इसको मैंने, इसको मैंने मिस किया था, इसलिए मैंने इसको लास्ट में एस नाइनटीन में डाला था, ठीक है, इसीलिए आप एक्सेल शीट देखो, एक्सेल यहाँ पे एस नाइनटीन में ये होला हो गया, नो प्रॉब्लम। आप ना इसको एस फोर ही मान के चलो, नो प्रॉब्लम, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं कि आपको मेरा ही फॉलो करना है, पर हाँ फाइनल आंसर आपको इतना ही मिलना है। फाइनल आंसर मैं आपको बताऊंगा जब आप 69.255 आए, आंसर मिल जाएगा आपको। नेमिंग आपके ऊपर है, तो शायद S one, S two, S three ये हमने एस फोर कंसिडर किया होगा दिस पोर्शन। तो एस फोर कहाँ पे, सो एस फोर आपका थ्री बाई, हाँ थ्री बाई वन पॉइंट है ना, ठीक है, तो ये आपका 3 मीटर होना चाहिए, हाँ तो ये आपका 3 मीटर एग्जैक्टली, देखो 3 मीटर आ रहा है ना, और ये आपका 1.88 हो जाएगा, ठीक है, ये आपका 1.8, समझ में आ रहा है ना। तो ये मैंने एस फोर कंसिडर किया था, तो इसको मैं एस फोर लिख रहा हूँ, ठीक है, फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग, और इसको हटा देना।
फाइन, एस फोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एस फोर, तो इस एस फोर में देखो क्या लिखा है, वह three metre by one point eight into point three five, तो वन पॉइंट एट नाइन जीरो आपका क्यूबिक मीटर आपका backfilling क्वांटिटी आएगा। समझ में आ रहा है ना? तो इस तरह से आप सारे का कर लो, ठीक है। एक चीज आपको जो करना है ना, वो इस एरिया में एक कटआउट है, पर यहाँ पे backfilling आएगा क्योंकि आपका स्टेयरकेस का पोर्शन है। तो इस एक्स का मतलब है वो कटआउट है, कटआउट मतलब वहाँ पे कोई स्लैब नहीं आएगा, पर backfilling तो हम Plinth Level तक ही करेंगे और Plinth Level से आपका स्टेयरकेस जाएगा। तो आप इसको क्या करना है, इसको हटा देना, एक्स मार्क को हटा दो और आप इसको भी कंसिडर करो एज ए स्लैब। पर जब आप यहाँ पे आओगे ना, when you come to this position, ये आपका लिफ्ट का पोर्शन है, this is your lift portion, ठीक है। आपको यहाँ पे कंसिडर नहीं करना है, क्यों? क्योंकि प्लिंथ बीम का लेवल यहाँ पे है। ये जो ये जब आप लिफ्ट लगाओगे ना, जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलो कि आप ग्राउंड फ्लोर में खड़े हो, अगर आपको ग्राउंड फ्लोर में लिफ्ट लेना है तो जो लिफ्ट का जो कार होता है ना, और भी थोड़ा नीचे चला जाता है। अगर आपने देखा है प्रैक्टिकली, आप कोई भी बिल्डिंग में जाओ या ग्राउंड फ्लोर में खड़े हो जाओ जहाँ पे लिफ्ट आपका स्टार्ट हो रहा है, तो जहाँ पे स्टार्ट होगा ना लिफ्ट, तो उसके नीचे और भी पोजीशन, लिफ्ट तो आपका इतने हाइट का रहेगा। फॉर एग्जाम्पल ये आपका लिफ्ट का, ये आपका लिफ्ट है, ठीक है, या ये आपका लिफ्ट है, ये लिफ्ट आपका लिफ्ट कार जो हम जहाँ पे आप अंदर चले जाते हैं इस लिफ्ट कार, पर उसके नीचे भी ना कुछ पोर्शन रहेगा, लिफ्ट कार के नीचे भी कुछ इतना पोर्शन रहेगा, ठीक है। अब जब आप लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर में आएगा, जब यहाँ पे खड़ा होगा तो ये पोजीशन जो है ना वो यहाँ पे आएगा, पर इसके नीचे वाला और भी नीचे जाना चाहिए। अगर आप वहाँ पे backfilling करोगे तो वो नीचे जाएगा ही नहीं। तो आप इतना पोर्शन को क्या करना, you consider it as a cutout. तो यहाँ पे आप backfilling का क्वांटिटी कैलकुलेट मत करना, सिंपल सी बात है। बाकी सारे जगह पे कर लो। और मैं आपको ये और एक और चीज भी समझा दूँगा, जब आप यहाँ पे क्वांटिटी निकालोगे ना तो आप क्या करना, इसका पूरा एक बार क्वांटिटी निकालो, मैं आपको समझा दूँगा क्या करना है। देखो आप ना जब इसका क्वांटिटी निकालोगे तो आप क्या करना, इसका पूरा एक बार क्वांटिटी निकालो, ठीक है। कहाँ से, इधर से, इधर से, इधर से इधर तक कितना है, थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड, और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे ये कितना है, सेवन थाउजेंड एटी फोर। तो हम एक बार चेक करेंगे, कहीं पे भी मेरे को आंसर मिल रहा है seven thousand eighty four, seven thousand यहाँ पे चेक करना है, seventeen point one five six one metre, ठीक है, आप क्या करना, देखो three thousand one hundred into seven zero eight four multiply करो, तो इससे क्या होगा, आपको इसका पूरा वॉल्यूम मिल जाएगा। ठीक है, इसका पूरा वॉल्यूम मिल जाएगा। अब इस पूरे वॉल्यूम से आप इतने पोर्शन का एरिया को डिडक्ट कर देना, तो आपको जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट आपने क्या किया, इसका पूरा एरिया निकाल दो। ठीक है, इसका एरिया जो आएगा उससे आप इसका भी एरिया निकाल के रखो, उससे आप इतना एरिया माइनस करो, आपको ना ये रिमेनिंग एरिया मिल जाएगा, इसका इतना एरिया मिल जाएगा। वेरी सिंपल, तो वो भी मैं समझा दूंगा। देखो उस आपको नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट आप ना यहाँ पे आ जाओ, इसके आउटर से इसके आउटर ले लो, ठीक है, क्योंकि आपका backfilling नहीं होगा उस एरिया में, और इसके आउटर से इसके आउटर तक ले लो, फाइन। तो आप क्या करना, two thousand into two thousand मतलब कितना हो जाएगा, two two metre by two metre, four square metre, और ये वाला three point one into seven point zero eight four करो, इससे जो आंसर आएगा उससे आप चार स्क्वायर मीटर माइनस करो, ताकि ना आपको इसका backfilling क्वांटिटी मिल जाएगा इतना एरिया का। वेरी सिंपल, बाकी तो वैसे भी सिंपल है, बाकी कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस रेक्टेंगल ही तो है, बस एरिया निकालते चले जाओ। ठीक है, everywhere we have to do that. In this way मैंने सारे एक्सेल शीट्स बना के रखा है। ओके, तो आप इसी को फॉलो करो, फाइनली आपको ये आंसर मिलना चाहिए, अगर आसपास भी आ जाएगा तब भी काफी है। ओके फाइन, तो, uh, फाइनली या तो three point eight, three point four eight four, okay ठीक है। तो हाँ, मैं क्या करूंगा ना, मैं इसके साथ एक इंग्लिश का लेक्चर भी ऐड करूंगा, जहां पे मैंने ये, ये चीज आपको इंग्लिश में एक्सप्लेन किया, आप उस लेक्चर को भी एक बार देख लेना, ठीक है, क्योंकि मैंने इंग्लिश में इसका सही से अकॉर्डिंग मैंने डाला था S one S two S three, वो एक लेक्चर मैं इंग्लिश में ऐड करूंगा इसके तुरंत इसके बाद, आप उसको चेक कर लो और वहां पे भी आपको आइडिया मिल जाएगा, ठीक है। या बस करने का प्रोसीजर यही है, आप सब कुछ कर लो, अगर कोई डाउट है तो always get back to me, ठीक है। और ये भी क्वांटिटी आप निकाल सकते हो ना, ये सारे चीज ये कैसे निकालोगे इसका क्वांटिटी, कुछ नहीं, ये लेंथ मेजर करो इधर से और इसको मल्टीप्लाई करो इस लेंथ से, खत्म, फिनिश, आपका एरिया निकल के आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय पॉइंट थ्री फाइव। अब इसका भी निकालो, इस, देखो कभी भी आपका बीम आउटर टू आउटर करो, ठीक है, इसका निकालो, खत्म, मतलब beam, beam inner to inner, इस बीम के इनर से इस बीम के इनर और इस बीम के इनर से इस बीम के इनर, हो गया ना, इसका क्वांटिटी निकल जाएगा। फिर जब यहाँ पे आओगे तब इसका भी सेम प्रोसीजर, इस बीम का इनर से इस बीम का इनर ले लो, ओके, और इस बीम के इनर से इस बीम का इनर ले लो, खत्म, finish. Okay, so in this way आप सारे चीज कर लो इसी तरह से। बस जब आप इस एरिया में आओगे पूरा एरिया निकालो, उससे आप ये चार स्क्वायर मीटर का एरिया निकालो, आपको इसका क्वांटिटी मिल जाएगा। बाकी तो बहुत सिंपल है, इसका क्वांटिटी कैसे निकालोगे वो भी सिंपल है, यहाँ से मेजरमेंट ले लो, इधर से इधर, ओके, इस बीम से इस बीम के अंदर और इस बीम के इस बीम के अंदर, खत्म। दोनों को मल्टीप्लाई करो, divide by sorry multiply by point three five करो, तो इसका भी आपका वॉल्यूम मिल जाएगा। ओके, ठीक है ना, आप कर लो। अगर कोई भी प्रॉब्लम होगा, कोई चीज आपको समझ में नहीं आएगा, always get back to me, I will be there to help you out. तो इसके साथ मैं इंग्लिश का लेक्चर भी ऐड करूंगा, वहां पे मैं ना मैंने आपको वो सारी चीज एक्सप्लेन किया है कि S one S two S three कैसे डाला जाता है। ओके।
सो आंसर याद रखना, इतना आना चाहिए आपको। ओके, 69.25 है, अगर इतना इसके आसपास भी आप, आप जाते हो तब भी काफी है। So will see you back in the next lecture. Thank you.